नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके चैनल एजुकेशन फॉबेटर टुमोरों में आज हम आपको बताने जा रहे हैं इंडियन कोस्ट गार्ड नाविक यांत्रिक रिक्रूट्मेंट 2021 के बारे में जोकी 350 नाविक जीडी एंड डीवी एंड यांत्रिक वेकंसी जीरो वन दोजर बाइस बैच लाज्ट इडिसका सोलह जूलाई दोजर एकी से तो आसा करते हैं आप सभी सब्सक्राइब और कोविट गाइड लाइंग्स का पालन कर रहे होंगे आज की इस नोटिफिकेशन में हम आपको बताएंगे वेकंसी डिटेल एजुकेशनल क्वा सोलह जूलाई 2021 से टेंटेटिव स्टेज वन एक्जाम डेट फॉर नाविक जीडी एंड डेवी एंड यांतरिक जो है मिट एंड इन सेप्टेंबर 2021 प्रेडिक्टेड इसमें वेकंसी डिटेल की बात करें उससे पहले चैनल पर जो नए है चैनल को सब्सक्राइब कर लीज तो इसमें वेकंसी डिटेल चेक करते हैं तो इसमें नाविक जेनरल लीटरी तो साठ नाविक ट्रमेस्टिक ब्रांश 50 यहांटरिक 45 और इसमें पे इसकेल है 21,700 लेवल 3 पे इसकेल फॉर जीडी और डीवी एंड यांतरिक के लिए लेवल 5 पे इसकेल है 39,200 तेटल 350 वेकं क्या है पोस्ट नेम जेनरल इडवलो एस ओवी सी एससी एस्ट एंड टोटल इस तरीके से यहां आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं तो चलिए अब आगे देखते हैं इसकी eligibility criteria क्या है और एज लिमिट कितनी ही चाहिए इससे पहले चैनल पर जो नए है चैनल को सब्सक्राइब कर लिए जिजिए आभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है ऐसे यह अपडेट्स पर इंफोर्मेशन बरी वीडियो पाते रहने के लिए वीडियो को ज्यादा च्यादा लोगों तक सेयर करें जिससे इंफोर्मेशन बागी लोगों तक भी पहुँच सक जीडी बीडी एंड यांत्रिक लिए तो चलिए अब इसमें हम फीजिकल फीटनेस देख लेते हैं हाइट इसमें 117 संटीमेटर रन 1.6 किलोमेटर इन 7 मिनिट उटक बैटक 20 स्क्वार्ट उटक बैठक और पूशब 10 पूशब इसमें जो एप्लिकेशन फी है फोर जेनरल कर सकते हैं इसको अप्लाई करने के लिए आप विजिट कर सकते हैं इसके ऑफिस्यल वेबसाइट www.joinindiancoastguard.gov.in या फिर आप विजिट कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं इसमें जॉब लोकेशन और इंडिया का होगा और सेलेक्शन का जो प्रोसेस है वह बेस्ट होगा रिटेन एक्जाम एन फिजिकल फिटनेट टेस्ट के आधार पर इसका जो लिंक है ऑनलाइन अप्लाई करने का वह 27221 को एक्टिवेट होगा तो तब तक आप वेट कीजिए यह नोटिफिकेशन आया था जिसके बारे में हमने आपको अप्डेट किया वेबसाइट अप्लाई करने के लिए 2 जुलाई 2021 को उपन होगा तो आसा करते हैं आपको हमारा दोज़ाद दीगरी जानकारी यूज़ फुल होगी ऐसे ही बाकी लोगों तक भी पहुंच सकें बाकी लोगों की भी एलफ हो सकें बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन